क्या आप जानते हैं Opera Web Browser से आप किसी भी वेब पेज को डायरेक्ट पीडीएफ फाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं? नहीं जानते तो चलिए एक्सप्लोर करते हैं। यदि आप क्रोम के अलावा अपने मोबाइल में एक और सेकेंडरी browser चाहते हैं तो आप Opera ट्राई कर सकते हैं। Opera में आपको इनबिल्ट VPN मिलता है, प्लस एड्स को ब्लॉक करने की सुविधा मिलती है और आर्या एआई browser की हेल्प से आप कुछ भी पूछ सकते हैं, कुछ भी पता कर सकते हैं चैट जीपीटी की तरह। यदि आप कुछ ऐसी चीज़ें पता करना चाहते हैं जो कि आपकी ब्राउजिंग हिस्ट्री को अफेक्ट न करे, जैसे कि आप एडल्ट वेबसाइट देखना चाहते हैं तो आप Opera का यूज़ कर सकते हैं। VPN का यूज़ करके जो वेबसाइट आपके मोबाइल में नहीं चल रही हैं आप उन्हें भी चला सकते हैं। Opera Browser का यूज़ करके आप आपके फर्स्ट browser को क्लीन रख सकते हैं, उसमें कुछ भी लफड़ा नहीं होगा। सेकंड browser में आप जो चाहे मर्जी वो साइट ओपन कर सकते हैं। Opera Web Browser आप प्ले स्टोर से या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, यहां से इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करते हैं, कंटिन्यू। यहां पर आप चाहें तो Opera को डिफ़ॉल्ट browser बना सकते हैं और चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अलाउ कर दीजिए। सबसे पहले मैं यहाँ दबाता हूँ। देखिए ये स्टार्ट पेज को आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, कैसा वॉलपेपर आप रखना चाहते हैं यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। आप जिन वेबसाइट को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं उन्हें आप स्पीड डायल में रखना चाहते हो या बंद करना चाहते हो तो यहाँ से बंद चालू कर सकते हैं। जो आपकी ब्राउजिंग हिस्ट्री है उसके हिसाब से आप साइट्स को सजेस्टेड में चाहते हैं या नहीं, यहाँ से आप उन्हें ऑन या ऑफ कर सकते हैं। आप जो स्पोर्ट्स पसंद करते हैं उनके लाइव स्कोर्स देखना चाहते हो तो इसे ऑन कर दीजिएगा। इसके बाद हम यहाँ दबाते हैं। देखिए यदि आप VPN ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ दबा दीजिएगा, VPN ऑन हो जाएगा। ये आपका VPN ऑन हो गया है। देखिए यहाँ पर प्रोटेक्टेड लिख के आ गया है। यदि आपके पास डेटा कम है तो आप डेटा सेविंग्स का यूज़ कर सकते हैं, इससे आपका कम डेटा यूज़ होगा, उसके लिए यहाँ दबा दीजिएगा। डेटा सेविंग ऑन करने पर आपका VPN स्विच ऑफ हो जाएगा। एड ब्लॉकिंग, देखिए एड ब्लॉकिंग ऑन है अभी। यदि आप वेबसाइट को बिना एड्स के सर्च करना चाहते हैं तो एड ब्लॉकिंग को ऑन रखिएगा, ठीक है, और चाहे तो आप ऑफ भी रख सकते हैं जैसा आप चाहें। नाइट मोड ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, यहाँ पे नाइट मोड की सेटिंग दी हुई है। आर्या browser AI, इसे हम दबाते हैं, गेट स्टार्टेड। यहाँ पर आप लॉगिन कर लीजिएगा तो अच्छा रहेगा। आप चाहें तो Opera के साथ या गूगल के साथ किसी के साथ भी लॉगिन कर सकते हैं। हम गूगल से लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने से ये आपकी हिस्ट्री को स्टोर रखता है। यहाँ पर हम कुछ भी पूछ सकते हैं। हम यहाँ पर पूछते हैं कि मिर्ज़ापुर थ्री कब रिलीज़ होगी, अलाउ कर दीजिए। मिर्ज़ापुर थ्री वेब सीरीज़ कब रिलीज़ होगी,
Mirzapur 3 web series is set to premiere on Amazon Prime Video in July 2024.
देखिए ये इसने बता दिया है मिर्ज़ापुर थ्री कब रिलीज़ होगी, ये इन्होंने बता दिया है। यहाँ पे दबाता हूँ। आपके जो भी बुकमार्क रहेंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। ओके, जो आपकी हिस्ट्री है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी।
क्रिप्टो वॉलेट का यदि आप यूज़ करना चाहें तो यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से आप वॉलेट क्रिएट कर सकते हैं। आपकी जो भी डाउनलोड्स हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। इस जगह से आप आपके browser की अपीयरेंस को सेट कर सकते हैं। आप कैसी अपीयरेंस रखना चाहते हैं यहाँ से आप देख लीजिएगा। आपके पासवर्ड और कार्ड नंबर यहाँ पर स्टोर रहेंगे। अब हम एक वेबसाइट को ओपन करके उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर रणबीर कपूर के बारे में जानकारी मिल रही है। ठीक है, ये इनकी सारी डिटेल्स हैं। यदि आप इसे पीडीएफ में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ दबाइएगा। इसके बाद आपको दबाना है यहाँ सेव एज पीडीएफ पर। यहाँ से आप पेपर का साइज सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से आप ओरिएंटेशन सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से मार्जिन्स और यहाँ से पेजेस। ऑल पेजेस में सारे पेज प्रिंट हो जाएंगे। और यदि ये कुछ रेंज है आपकी, जैसे मान लीजिए आप पाँच से दस पेज के बीच में प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं। हम कर देते हैं फाइव टू टेन, ठीक है, और इसको ऐसे दबा देते हैं, यहाँ दबाते हैं, यहाँ पर करते हैं डाउनलोड पे टच, अलाउ कर दीजिए। देखिए पीडीएफ क्रिएट हो गई है। देखिए ये इसने पीडीएफ फाइल क्रिएट कर दी है। थ्री डॉट पे दबाते हैं। यदि आप स्नैपशॉट लेना चाहते हैं तो यहाँ से आप स्नैपशॉट ले सकते हैं। किस तरह का चाहते हैं ये आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, किस तरह का स्नैपशॉट आप चाहते हैं ये देखिए। इसके बाद यहाँ दबा दीजिएगा और सेव कर दीजिएगा। डाउनलोड पर दबा दीजिएगा, ये सेव हो जाएगा। यदि आप इस पेज को डेस्कटॉप मोड में ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ दबाइएगा और उसके बाद यहाँ दबा दीजिएगा, ये डेस्कटॉप मोड ओपन हो गया है। मित्रों यदि आप प्राइवेट या इनकॉग्निटो मोड ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ दबाइएगा, इसके बाद यहाँ प्राइवेट पर दबाइएगा और यहाँ प्लस को दबाइएगा। अब यहाँ पर आप जो भी चीज़ें सर्च करेंगे वो आपके Opera की ब्राउजिंग हिस्ट्री में स्टोर नहीं होगी। बैक करते हैं, इससे बाहर निकलने के लिए यहाँ दबाइएगा और नॉर्मल पे आके प्लस को दबा दीजिएगा। इस जगह दबाता हूँ, इसके बाद हम यहाँ दबाते हैं इस पावर के बटन को। मित्रों यदि आप चाहते हैं कि आपकी ब्राउजिंग हिस्ट्री और जो आपके खुले हुए टैब हैं वो क्लियर हो जाएं तो उसके लिए यहाँ पर ऐसे दबा दीजिएगा, आपकी हिस्ट्री और टैब्स दोनों क्लियर हो जाएंगे। वापस ओपन करते हैं, देखिए यहाँ पर कोई भी टैब ओपन नहीं है। सिक्योर VPN ऐप का यूज़ करके जो वेबसाइट आपके मोबाइल में नहीं चल रही हैं उन्हें कैसे चला सकते हैं जानने के लिए ये वाला video देखिएगा। कीप लर्निंग, video को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और share करें सभी के साथ।